Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे गुजराती काठियावाड़ी स्टाइल लहसुन की चटनी कैसे बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं उनके लिए रेसिपी। काठियावाड़ी lahsunkichatni बनाने के लिए मैंने यहाँ वन कप लहसुन लिया है। लहसुन को पीसने के लिए एक मिक्सर जार में ऐड करेंगे। उसमें हम दो टेबलस्पून मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, वन टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे यानी कि नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ को अच्छी तरह से पीस लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पीस के उसकी पेस्ट बना ली है। इस पेस्ट को हम एक बाउल में अच्छे से निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं पेस्ट एकदम स्मूथ बनी है। फिर उन्हें तड़का देने के लिए हम एक बर्तन में दो टेबलस्पून जितना तेल गर्म करेंगे। तेल गर्म हो जाने पर उसमें एक टीस्पून हींग ऐड करेंगे। फिर उसमें जो हमने पेस्ट बनाई थी वो सारी ऐड कर देंगे। फिर उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ऐसे हमें 30 सेकंड तक उसे मिक्स करते रहना है। मिक्स हो जाने पर उसे ठंडा होने के लिए रख देना है। आप देख सकते हैं ठंडा होने पर चटनी का कलर कितना गहरा हो चुका है। तो फ्रेंड्स, रेडी है हमारी काठियावाड़ी गुजराती स्टाइल lahsunkichatni। आप इसे एक कंटेनर में भर के आठ दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ ये चटनी को सर्व कर लिया है। आप देख सकते हैं चटनी एकदम ही टेस्टी और स्पाइसी लग रही है। तो फ्रेंड्स, आप भी ये रेसिपी ज़रूर से घर पे ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कैसा बना। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।